हेलो बच्चों, मैं आपका दोस्त, आपका केमिस्ट्री टीचर RAJESH KHODRE एक बार पुनः MGCI के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में अल्काइंस की बहुत ही इम्पोर्टेंट केमिकल रिएक्शन को देखने जा रहे हैं, जिनको कि हम इस वीडियो में बहुत ही आसान और सरल तरीके से सीखने जा रहे हैं। हमारा यह वीडियो हिंदी तथा इंग्लिश दोनों ही मीडियम के छात्रों को हेल्प करता है। ठीक, तो हमारे पास यहाँ जो है वो है अल्काइंस की अम्लीय प्रकृति, एसिडिक नेचर ऑफ अल्काइंस के लिए केमिकल रिएक्शन है। अर्थात ये जो रिएक्शन है केवल हमें अल्काइंस से मिलेगी और अल्काइंस में भी वह अल्काइंस जिनका नेचर एसिडिक हो। कहने का तात्पर्य है हम इन रिएक्शन से एल्केन, एल्कीन, एल्काइन में विभेद अर्थात उनको पहचानते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं। ठीक, और साथ ही ऐसे अल्काइन को भी आइडेंटिफाई इन रिएक्शन के थ्रू किया जाता है जो कि एसिडिक हो और नॉन एसिडिक हो। ठीक, तो ये रिएक्शन हमको दो प्रकार के अंतर को बताने में मदद करती है। एक तो कि दिए गए जो भी हमारा कार्बनिक कंपाउंड है, कार्बनिक यौगिक है, वो एल्केन, एल्कीन, अल्काइन में से किस प्रकार का है और अल्काइंस में भी ये किस प्रकार के अल्काइंस है। इन रिएक्शनों से हम इस बात को अध्ययन करते हैं, पता लगाते हैं। ठीक, तो हम ऐसी रिएक्शनों को जल्दी से समझना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली है सोडियम के साथ क्रिया, एक्शन विथ सोडियम। तो ये सोडियम धातु एल्केन, एल्कीन, अल्काइन में से केवल अल्काइन पर अपनी क्रिया करता है। ठीक, तो हमें इस बात का यहाँ से पता चलने वाला है कि अगर सोडियम दिए गए यौगिक से क्रिया कर हमें कोई उत्पाद दे रहा है, मतलब हमारा अभिकारक अल्काइन है। ठीक, और साथ ही सोडियम उन अल्काइनों पर क्रिया करता है जिनके पास अम्लीय हाइड्रोजन हो।
ठीक, तो हमें यहाँ ऐसा अल्काइन भी पहचान आ जाएगा। तो हमने एसिटिलीन की क्रिया जब सोडियम धातु सोडियम मेटल से ईथर की उपस्थिति में कराई तो हमें इस सोडियम की क्रिया कर एसिटिलीन पर हाइड्रोजन गैस मुक्त कर दी गई, साथ ही हमको मोनोसोडियम एसिटिलाइड प्राप्त हुआ। ठीक, हमने ये बात पहले जान चुके हैं कि जब भी सोडियम धातु किसी यौगिक से क्रिया कर हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है, मतलब यौगिक अम्लीय प्रकृति का है। तो इस तरह हमें एसिटिलीन की एसिडिक नेचर का भी ज्ञान हो गया। साथ ही हमने यहाँ से कई तरह के विभेद अंतर को पहचाना। ठीक, अगली जो रिएक्शन है हमारे पास वो है अमोनियम सिल्वर नाइट्रेट की, जिसको हम क्षारीय अमोनियम सिल्वर नाइट्रेट भी कहते हैं, जिसका हमारे पास फार्मूला होता है N H four O H plus A G N O three. ये है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये है सिल्वर नाइट्रेट, जिसका फेमस नाम है टॉलेन अभिकर्मक, टॉलेन रिएजेंट। ठीक, तो टॉलेन अभिकर्मक एल्केन, एल्कीन, अल्काइन में से अपनी रिएक्शन केवल अल्काइन पर करता है और अल्काइन में भी उन अल्काइन पर करता है जो प्रकृति में जिनका नेचर अम्लीय हो। ठीक, और टॉलेन ऐसे अम्लीय एल्काइन से क्रिया कर अपना सफेद अवक्षेप वाइट प्रेसिपिटेट बनाकर अपनी पहचान कराता है। ठीक, तो हमने एक बार पुनः एसिटिलीन लिया, यहाँ दो अमोनियम हाइड्रोक्साइड लिए और दो सिल्वर नाइट्रेट लिए। ऐसा कर हमने यहाँ सिल्वर एसिटिलाइड बनाया जिसका हमें सफ़ेद अवक्षेप मिला। इससे हमने उन दोनों बातों का विभेद किया। ठीक, इस तरह से हमें टॉलेन अभिकर्मक की एसिटिलीन पर क्रिया कर सिल्वर एसिटिलाइड बनाना है, जिसका हमें सफ़ेद अवक्षेप वाइट प्रेसिपिटेट मिलता है। ठीक, एक और ऐसी रिएक्शन है, वो है अमोनिया मय क्यूप्रस क्लोराइड के साथ क्रिया, action with ammoniacal cuprous chloride. अब अमोनियम क्यूप्रस क्लोराइड भी एल्केन, एल्कीन, अल्काइन में से अपनी क्रिया केवल अल्काइन पर करता है। अल्काइन में भी वे अल्काइन जो अम्लीय हो और उनके साथ क्रिया कर अपना लाल अवक्षेप रेड प्रेसिपिटेट बनाता है और ऐसा कर अपनी पहचान कराता है। ठीक, तो हमने आपकी बार प्रोपाइन लिया, क्यूप्रस क्लोराइड अमोनिया में लिया और इसने अपनी क्रिया कर क्यूप्रस एसिटिलाइड बनाया जिसका लाल अवक्षेप प्राप्त हुआ, जो कि हमको अल्काइन और अम्लीय अल्काइन की पहचान कराता है। ठीक, इस तरह हम इन तीनों रिएक्शन का अल्काइन की पहचान और वह अल्काइन जो अम्लीय हो उसे करने के लिए करते हैं। ठीक, और ये रिएक्शन परीक्षा में कई बार पूछी भी गई है, जिसकी अब हमें प्रैक्टिस करना है। ठीक, अब हम अल्काइंस के लिए अंतिम बात करें तो अल्काइंस के उपयोग, यूज ऑफ अल्काइंस। ठीक, तो अल्काइंस का सबसे पहला जो हमारे पास उपयोग होता है वह है ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला बनाने में, जिसका उपयोग हम गैस वेल्डिंग में करते हैं। गैस वेल्डिंग अर्थात धातुओं को पिघलाने में। ठीक, oxy oxy acetylene flame used in welding and cutting. ठीक, अगला जो उपयोग अल्काइंस का है वो है अथाइन फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में प्रयुक्त होती है। ठीक, ethyne is used for artificial ripening of fruit. तो फलों को पकाने के लिए भी हम एथाइन का उपयोग करते हैं। एथाइन का उपयोग कर हम उसको एथिलीन में कन्वर्ट करते हैं और हम सब जानते हैं कि एथिलीन एक पादप हार्मोन, प्लांट हार्मोन है, जिसका उपयोग हम कच्चे फलों को पकाने में करते हैं। ठीक, अब एल्काइंस की मदद से हम कई महत्वपूर्ण अभिकर्मक रिएजेंट को निर्मित करते हैं, जैसे कि एसिटल्डिहाइड, एसिटिक अम्ल, संश्लेषित रबर, बेस्ट्रॉन, बेस्ट्रोसॉल। इन सब अभिकर्मकों को हम एल्काइंस के उपयोग कर निर्मित करते हैं। ठीक, तो used for manufacture of aldehyde, acetic acid, synthesis, rubber, Westron और वेस्ट्रोसॉल। ठीक, अब अंतिम आखिरी महत्वपूर्ण उपयोग है अल्काइंस के उपयोग से हम ल्यूसाइड व लेविसाइड गैस निर्मित करते हैं, जो कि एक जहरीली गैस होती है। ठीक, तो अल्काइंस के उपयोग से एक महत्वपूर्ण जहरीली गैस ल्यूसाइड व लेविसाइड गैस का निर्माण किया जाता है। कैसे किया जाता है उसे भी समझें।
एसीटिलीन की क्रिया आर्सेनिक ट्राइक्लोराइड से कर हम टू क्लोरोबाइनिल डाइक्लोरोआर्सिन के रूप में ल्यूसाइट गैस को निर्मित करते हैं, जो कि एक जहरीली गैस होती है। ठीक, तो यहाँ हमने एल्काइंस के उपयोगों को समझा। अब हमारा यहाँ पर हाइड्रोकार्बन कंप्लीट होता है। अब हम आगे के जो वीडियो आएंगे उसमें नॉमेनक्लेचर और आइसोमरिज्म अर्थात कार्बनिक यौगिकों का नामकरण और समावयवता को बहुत ही सरल और आसान तरीके से समझेंगे। ठीक, तो आप हाइड्रोकार्बन को ठीक से इन वीडियो के माध्यम से प्रैक्टिस कीजिए। अगर उसमें कोई भी डाउट समस्या आए तो आप कमेंट कर अपनी समस्या को मुझे शेयर कीजिए ताकि मैं उस समस्या को दूर करूं। और इसी तरह हम लगातार इन वीडियो के माध्यम से अपने सारे टॉपिक, सारे चैप्टरों को तैयार करें। धन्यवाद।